डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे आपका रिंग टोपोलॉजी, ठीक है। अब देखो इसके नाम से ही लग रहा है आपका रिंग टोपोलॉजी क्या होता है। रिंग टोपोलॉजी में जैसे एक यूज़र है, दो यूज़र, तीन यूज़र, चार यूज़र या नोड, जितने भी यूज़र हैं वो सब किसके फॉर्म में कनेक्ट रहेंगे, आपके रिंग के फॉर्म में कनेक्ट रहेंगे, ठीक है। और इसमें जो आपका इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होगा वो टोकन्स की फॉर्म में होगा। किसके फॉर्म में होगा? टोकन्स की फॉर्म में होगा। अब टोकन्स क्या होता है? टोकन्स देखिए एक तरीके का क्या है टोकन्स आपका जो नेटवर्क पास करने का तरीका है, जिसमें नेटवर्क एड्रेस होगा और इंफॉर्मेशन होगी, ठीक हो गया। इसमें क्या क्या होगा आपका, नोड का एड्रेस होगा। सपोज हमें इस वाले सिस्टम से, यानी सपोज हमने इसका नाम लिख दिया A B C D, system A से आपको सिस्टम सी में कोई क्या डालना है, इंफॉर्मेशन डालनी है। तो आप क्या करोगे, टोकन की फॉर्म में करोगे, यहाँ से सी का एड्रेस डाल दोगे, जितना भी सी का एड्रेस होगा वो डाल दोगे और जो इन्फॉर्मेशन होगी वो डाल देंगे, ठीक है। तो क्या करेगा, ए से जाएगा, बी से एड्रेस मैच नहीं खाएगा तो सीधे पास होके सी तक पहुँच जाएगा, ठीक है। तो ये यूज होता है आपका टोकन, यानी जहाँ लिखने की बात है आप क्या लिखोगे, in ring topology all nodes are connected to each other in such a way that they make a closed loop, ठीक है। यानी रिंग टोपोलॉजी में सारे के सारे नोड आपस में ऐसे कनेक्ट रहेंगे कि एक क्लोज लूप बनाएँगे, या आप लिखेंगे कि जितने भी नोड्स हैं आपस में रिंग के फॉर्म में कनेक्ट रहेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, रिंग टोपोलॉजी में जो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होगी वो टोकन्स की फॉर्म में होगी। टोकन्स क्या होगा, tokens contains a piece of information along with data sent by the source computer. यानी एक क्या होगा आपका कंटेनर होगा जिसमें एड्रेस होगा, नोड का एड्रेस जहां आप इंफॉर्मेशन भेजना चाहते हैं वो होगा, और दूसरे पार्ट में क्या होगा आपका इंफॉर्मेशन होगी, ठीक हो गया। आगे है आपका मैश टोपोलॉजी। अब देखिए मैश टोपोलॉजी क्या होता है, नाम से ही लग रहा है आपका मैश, यानी पूरा मैश हो रखा। यानी जैसे सपोज इसमें आपके ए बी सी डी और ई पांच कंप्यूटर सिस्टम है, ठीक है। पांच कंप्यूटर सिस्टम या पांच कंप्यूटर नोड या यूजर्स हैं जो आपस में कनेक्टेड हैं। अब मैश टोपोलॉजी में क्या होगा, सपोज जो ए है, ए बी से भी कनेक्ट रहेगा, ए सी से भी कनेक्ट रहेगा, ए डी से भी कनेक्ट रहेगा, ए ई से भी कनेक्ट रहेगा। यानी जितने भी नोड यूजर कंप्यूटर हैं वो सभी एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे, सभी एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे। सब ए बी से भी, सी से भी, डी से भी, ई से भी, बी ए से भी, सी से भी, ई से भी, डी से भी। वैसे ही आपका सी बी से भी होगा, ए से भी होगा, ई से भी होगा, डी से भी होगा, ठीक है। ऐसे ही डी भी सभी से कनेक्ट होगा, ई भी सभी से कनेक्ट होगा, ठीक है। इसमें आप क्या लिखोगे, इसमें लिखोगे in mesh topology each of the network nodes is connected to every other nodes of the computer.
That means all the nodes are interconnected to each other, यानी सभी के सभी नोड्स जो हैं आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। ठीक हो गया। अगला जो आपका लास्ट है वो है आपका हाइब्रिड टोपोलॉजी। ठीक है, वो क्या है आपका हाइब्रिड टोपोलॉजी। हाइब्रिड टोपोलॉजी मतलब क्या होता है? हाइब्रिड नाम से आपको क्या लग रहा है, हाइब्रिड, दो डिफरेंट टोपोलॉजी को आपस में जब आप कनेक्ट करके, ठीक है, दो डिफरेंट टाइप की टोपोलॉजी को आपस में आप कनेक्ट करके एक तीसरी टोपोलॉजी बनाते हैं, जैसे रिंग और मैश टोपोलॉजी है, आपस में आपने क्या कर दिया, इसको कनेक्ट कर दिया तो एक तीसरी टोपोलॉजी बन गई जिसे आप हाइब्रिड टोपोलॉजी कहेंगे। जरूरी नहीं है कि आप रिंग और मैश को ही करो, आप स्टार टोपोलॉजी को बस टोपोलॉजी से कर सकते हैं, स्टार को रिंग से कर सकते हैं, या किसी भी टोपोलॉजी को, दो सेम टोपोलॉजी को भी आपस में आप अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं डिफरेंट डिफरेंट टोपोलॉजियों को, तो ये भी क्या कहलाएगी आपकी हाइब्रिड टोपोलॉजी कहलाएगी। ठीक है, अब हाइब्रिड टोपोलॉजी के कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज होंगे। एडवांटेज क्या है, ये कॉस्ट इफेक्टिव है, सॉरी ये इफेक्टिव है और फ्लेक्सिबल है, यानी इसमें इसकी भी एडवांटेज हैं, इसके भी एडवांटेज हैं। ठीक है, जो जो आप, अ, टोपोलॉजी इसमें कनेक्ट हैं उसके एडवांटेज तो हैं हैं। डिसएडवांटेज क्या है भैया, अगर आप दो नेटवर्क, दो टोपोलॉजी को आपस में कनेक्ट कर रहे हैं तो ये बहुत ही कॉस्टली होगी। ठीक है, खर्चा इसमें बहुत ज़्यादा ज़्यादा होगा। ठीक है, अब इसका एक एडवांटेज क्या है, ये लार्ज स्केल में इसमें कम्युनिकेशन कर सकते हैं आप। दो डिफरेंट टाइप की टोपोलॉजी है, आपस में कनेक्ट कर दिया, एक टोपोलॉजी कहीं दूसरी बिल्डिंग में लगाई, एक दूसरे में आपस में कनेक्ट कर दिया, तो क्या है, एक लार्ज स्केल में आपने क्या कर दिया, आपस में एक क्या बना दिया, नेटवर्क बना दिया। ठीक है, इसका डिसएडवांटेज क्या है, अब दो टोपोलॉजी, डिफरेंट टोपोलॉजी को आप आपस में कनेक्ट कर रहे हो तो इसका डिजाइन क्या होगा, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा। ठीक हो गया, ठीक है स्टूडेंट।